Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो हमेशा जो साइकोलॉजी में रिक्रूटमेंट रहती है, आपने जितनी भी देखी मैक्सिमम जो है आपकी कितनी रहती है आपकी परमानेंट नहीं होती, वो सब कॉन्ट्रैक्ट पर होती है और काफ़ी कम रिक्रूटमेंट ऐसी आती है जो आपकी परमानेंट होती है। हम सभी सोचते हैं कि साइकोलॉजी में सारी जो वैकेंसीज हैं वो हमेशा प्राइवेट ही होती हैं, बट कुछ ऐसी हैं जो आपकी परमानेंट और गैजेटेड ऑफिसर्स की होती है लेवल टेन की, और पता नहीं चलता कि कब रिक्रूटमेंट निकल जाती है। तो अभी जो आपके सामने ये रिक्रूटमेंट है वो है आपकी परमानेंट गैजेटेड ऑफिसर की। ऑल इंडिया से आप इसमें कर पाओगे apply, all India citizen, freshers इसमें एलिजिबल है। एक्सपीरियंस इसमें कुछ भी नहीं मांगा है आपसे, सिर्फ आपके पास मास्टर्स होना चाहिए साइकोलॉजी में तो आप इसमें फिल कर पाओगे। अगर आपका मास्टर्स नहीं है बीए साइकोलॉजी में तो आपको भी वीडियो देखनी चाहिए, जिससे आगे आपको पता चल पाएगी कैसे आप इसकी प्रिपरेशन कर पाओगे। तो पोस्ट आपकी काफ़ी अच्छी है और जो वर्क प्रोफाइल है वो भी काफ़ी इसमें ईजी रहेगा। उसके बाद ट्रेनिंग वगैरह भी इसमें है, तो सब कुछ डिटेल मेंशन है। आपका लोक सेवा आयोग की तरफ से रिक्रूटमेंट है, बट ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। आपका इसमें रिटर्न एग्जाम नहीं लेना है, डायरेक्ट आपका इसमें इंटरव्यू होगा। तो ये भी अच्छी बात है, क्योंकि अगर आप पीसीएस के थ्रू किसी पोस्ट पर जाते हो तो वहाँ पर आपको सात से आठ एग्जाम निकालने पड़ते हैं, तब आपको गैजेटेड ऑफिसर की पोस्ट मिलती है। बट एज अ साइकोलॉजिस्ट जाने के लिए आप सिर्फ इंटरव्यू दे हुए, कोई आपको रिटर्न एग्जाम नहीं देना होता। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और देख लो कि परमानेंट वैकेंसी साइकोलॉजी में आती हैं, अच्छे लेवल पर आती हैं, ठीक है। तो बात कर लेते हैं वैकेंसी की। देखो जो ये जो पीडीएफ है मैं आपको बता दूं पहले, ये दो हज़ार इक्कीस में वैकेंसी आई थी, बट आपकी किस्मत अच्छी है कि आयोग ने दोबारा से ये पोस्ट जो है दस दिन के लिए ऑनलाइन फॉर्म इसको ओपन कर दिए हैं, ठीक है। उस टाइम फॉर्म भरे नहीं गए थे, बच्चों को जानकारी नहीं थी, बट अभी मैं बता रहा हूँ आपको कि फॉर्म दोबारा ओपन हो गए हैं, दस बारह दिन तक आप इसे ऑनलाइन फॉर्म भर पाओगे। तो पीडीएफ दो हज़ार इक्कीस में आ गया था, बट वैकेंसी हुई नहीं थी कंप्लीट, तो दोबारा से इसकी वैकेंसी जो है रिक्रूटमेंट आ गई है। ऑनलाइन आपको फॉर्म भरना है। मैं आपको दिखाता हूँ कि वैकेंसी कौन सी है, कैसे आपको इसमें फॉर्म भरना है। तो पहले बात बात करते हैं वैकेंसीज की। देखो ये है पोस्ट का नाम क्या है, व्याख्याता मनोविज्ञान, यानी कि लेक्चरर इन मनोविज्ञान। डिपार्टमेंट का नाम है प्रिजन डिपार्टमेंट, यानी जेल विभाग, मध्य प्रदेश शासन। तो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग MP, Madhya Pradesh public service commission की तरफ से है ये। जो सीरीज है इसकी श्रेणी वो है राजपत्रित द्वितीय श्रेणी, यानी कि क्या है गैजेटेड ऑफिसर सेकंड। पोस्ट क्या है स्थायी, मतलब परमानेंट है। जो उसका वेतनमान जो सैलरी है fifty six thousand one hundred to one lakh seventy seven thousand five hundred तक है। छप छप्पन हज़ार ज्वाइनिंग सैलरी, यानी कि टी ए डी ए जुड़कर सेवेंटी प्लस थाउजेंड आपकी सैलरी रहेगी। जो जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता यानी कि जो आपकी एलिजिबिलिटी रहेगी, आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी में फर्स्ट डिवीज़न में आपने मास्टर्स की डिग्री ली हो, बस हो गया, ठीक है। आपने एमए या फिर एमएससी करी हो साइकोलॉजी में, फर्स्ट डिवीज़न आपकी सिक्सटी परसेंट प्लस आपकी रही हो तो अप्लाई कर पाओगे। और अगर आपके पास डिजायरेबल में यहाँ पीएचडी मांगी है, बट पीएचडी को प्रेफरेंस मिलेगी, पीएचडी की कोई दिक्कत नहीं है, आपने मास्टर्स करा तो आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। आपका इसमें पोस्ट का काम करने वाला है, जो भी जो भी आपके रीजनल जेल हैं, ठीक है, उनमें आपका रिसर्च का काम रहने वाला है। वहाँ के कर्मचारी वहाँ के जो काम करने वाले हैं या फिर वहाँ पे जो कैदी है उनको आपको लेक्चर वगैरह देना है, तो ये आपका इसमें काम है। तो यहाँ पे लिखा है कि मध्य प्रदेश राज्य के रोजगार कार्यालय में जिनका रजिस्ट्रेशन है वही अप्लाई कर पाएंगे। बट मैं आपको इसका एक नया पीडीएफ पढ़ा देता हूँ जब ये आया है ये मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से इंदौर में। तो यहाँ पे तो क्या लिखा है मैं आपको दिखाता हूँ, अच्छे से पढ़ लेना। ऐसे अभ्यर्थी जो मध्य प्रदेश के निवासी नहीं है तथा जो मध्य प्रदेश के निवासी हैं, दोनों श्रेणी के अभ्यर्थी हेतु उक्त व्यवस्था के साथ ऑनलाइन आवेदन की सुविधा 10 दिन के लिए प्रारंभ की जा रही है। तो 10 दिन कौन से? 4 जून से लेकर 13 जून तक। कौन? ऐसे अभ्यर्थी जो मध्य प्रदेश के निवासी नहीं है और मध्य प्रदेश के निवासी हैं, दोनों के लिए 4 जून से लेकर 13 जून तक फॉर्म जो है ऑनलाइन इसके भरे जाएंगे और फॉर्म जो आपके ऑनलाइन भरे जाएंगे और इसकी फ़ीस भी आपको लगेगी फाइव हंड्रेड रुपी अगर आप मध्य बाहर के स्टेट के हो। अगर मध्य प्रदेश से तो आपकी टू फिफ्टी रुपीज़ इसमें फ़ीस लगेगी। और उसके बाद आपको अपना ऑफलाइन फॉर्म वगैरह भेजना है तो आप इसको पढ़ लेना अच्छे से। यहाँ लिखा है तेईस जून तक जो आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे, उसके बाद ऑनलाइन ऑफलाइन फॉर्म यानी कि ऑनलाइन फॉर्म का एप्लीकेशन और सारे डॉक्यूमेंट को अटैच करके आपको आयोग को भेजना है, क्योंकि उसके बाद आपको इसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, क्योंकि इसमें इंटरव्यू का एग्जाम आपका होना नहीं है। ठीक है, बात मैंने आपको बता दी, सैलरी वगैरह बता दी आपको। तो ये पूरा पीडीएफ है, इसको एक बार अच्छे से रीड कर लें, काफ़ी बड़ा पीडीएफ है, हिंदी में दे रखा है, इंग्लिश में कोई पीडीएफ नहीं होता लोक सेवा आयोग का। लोक सेवा आयोग का पीडीएफ हिंदी में ही आते हैं। ठीक है, पूरी भर्ती हिंदी में होगी, इंटरव्यू आपका हिंदी में होगा, तो आप आराम से दे सकते हैं। आपकी जो एज लिमिट है, एज लिमिट देख लो, एज लिमिट कितनी रहेगी, एज लिमिट रहेगी आपकी कितनी, यहाँ देख लो पैंतालीस वर्ष, इक्कीस से फोर्टी फाइव ईयर रहेगी। बाकी मध्य प्रदेश के जो बच्चे हैं उनको जो रिजर्वेशन मिलेगा उनकी एज के अकॉर्डिंग जो उनके क्राइटेरिया है। बाकी जो अदर स्टेट के हैं बाहर के, उनको twenty one to forty five year तक वो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और क्या चीज़ है हमें देख लेना, पीडीएफ काफ़ी इसका बड़ा है तो ये डिस्क्रिप्शन दे दूंगा पीडीएफ को, उससे एक बार रीड कर लेना। अप्लाई कैसे करना ऑनलाइन, ये रही मेन वेबसाइट किसकी, मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की। इसको स्क्रॉल डाउन करोगे तो नंबर यहाँ पर देखना, नंबर कौन से नंबर पर है, ये नंबर पाँच पर है आपके recruitment advertisement for lecturer in psychology examination. यहाँ पर डेट लिखी है कि तेरह जून तक अप्लाई कर पाओगे ऑनलाइन। यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये आपका खुल जाएगी वेबसाइट मेन। तो यहाँ पर लिखा है व्याख्याता मनोविज्ञान, एप्लीकेशन फॉर्म जो है चार जून से स्टार्ट हो गए हैं, लास्ट डेट क्या है तेरह जून, और आपको फ़ी पेड करनी है इसकी। बाकी आपको यहाँ पर एडवर्टीजमेंट यहाँ मिल जाएगा। बाकी इसमें क्लिक करोगे यहाँ पर तो इसकी मेन वेबसाइट खुल जाएगी। तो यहाँ पर क्या है, किस पद के लिए भर रहे हो, तो लेक्चरर इन साइकोलॉजी के लिए फिल कर रहे हो, तो यहाँ पर आपके पास आ, मा, मास्टर इन साइकोलॉजी है तो यस कर देना। उसके बाद है क्या आप पीएचडी होल्डर हैं तो यहाँ पर नो कर देना। ये सारे ऑप्शन जो है वो आपके क्लोज हो जाएंगे। बाकी इसमें एक चीज़ देखना है, क्या लिखा है, क्या अभ्यर्थी मध्य प्रदेश का मूल निवासी है, यानी कि आपको मध्य प्रदेश का डोमिसाइल है तो यस करना, नहीं तो यहाँ पर नो कर देना। ठीक है, तो सब बंद हो जाएंगे, फिर आप जनरल कैटेगरी में काउंट होंगे। अब बात करते हैं इसमें कितनी पोस्ट है, मैं आपके पोस्ट बता लेता हूँ कि कितनी वैकेंसीज है, नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है इसके अंदर। नंबर ऑफ वैकेंसी देख लें कितनी दी हुई है यहाँ पर। देखो यहाँ पर शैक्षिक अर्हता क्या है, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एम ए या फिर एम एस सी करियो फर्स्ट डिवीजन के साथ, और पोस्ट जो है वो एक है इसमें, लिखो यहाँ लिखो लेक्चरर इन साइकोलॉजी, एक पोस्ट जनरल की, बट ऑल इंडिया से सभी इस पोस्ट में अप्लाई कर पाएंगे। और इक्कीस से बाईस बच्चों को इसमें सेलेक्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए, ठीक है। बाकी अदर और बच्चे भी ले सकते हैं, बट एक पोस्ट है, क्योंकि गजेटेड ऑफिसर बना रहे हैं आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के बेसिस पर, तो ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। और सिंपल आपका इसमें इंटरव्यू का बेसिक, बाकी अच्छी वैकेंसीज है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में आना है, इसका पूरी डिटेल में आपको वहाँ पर मिल जाएगी। बाकी इसमें अप्लाई करो और वीडियो को शेयर करो और वीडियो चैनल को सब्सक्राइब। जल्दी मिलते हैं ऐसी ही अच्छी वीडियो में, तब तक थैंक यू।